हेलो डियर इस्ट्रेंड वेलकम तो ओवर यूट्यूब चैनल आज के सेशन में अपन बात करेंगे डी एससबी के पिपर सॉल्यूशन के बारे में और साथ ही साथ इंपोटेंट किसंस की बात करेंगे जो आपके नौर सैट सेवन में काफी इंपोटेंट रने वाले हैं और साथ ही साथ में अपन इमेज बेज किसंस की भी बात करेंगे सेशन काफी इंपोटेंट रने वाला लास तक जरूर बने रहेगा थोड़ा सा भी स्किप मत करना डियर CT इसकी image भी आ सकती हैं dear friends इसकी क्या आ सकती है image base VQ आ सकता है इसका इसकी full form भी आ सकती है इसका मलब definition के according VQ पुटप हो सकता है तो अपन तिनों को भी डिल करेंगे साथ में साथ चलिए देखते हैं PPT CT इसकी full form है prevention of parent to child prevention of parent to child transmission of HIV या AIDS देखो prevention of parent to child transmission of HIV या AIDS यह एक संस्ता बनाई यह यह प्रोटोकॉल बनाया गया है जिसमें AIDS या HIV की prevention के लिए बनाया गया है जिससे कि अपने parent से child में transmission ना हो उसे प्रिवेंड करने के लिए PPT CT बनाई गई है इट इस ए प्रोग्राम देट एंस टू प्रिवेंड दा transmission of HIV फ्रॉम ए प्रेंट तू चायल यह अभी इपन ने बात कर ली है कि यह प्रोग्राम है जिसके द्वारा प्रिवेंड करना अपने चायल को प्रेंड से transmission होने वाली जो HIV या AIDS डिजीज है उसको प्रिवेंड करना यह अपना मोटो था PPT CT का prevention of parent to child transmission of HIV या AIDS इसकी फुल फॉम काफी important है पुछ जा सकती है देखो इसका image कैसा आ सकता है यह देखो इसका red ribbon की तरह question put up हो सकता है कि prevention of prevention of parent to child transmission of HIV PPT CT यह इसका कि दे रखा है red ribbon की तरह है और अपने चायल को चायल और पैरेंड को साथ में दे रखा हैं तो important है hundred to hundred percent equation आपके नौर्सेट में आ सकता है और बाकि जो आपके DSSB में अभी दो second पार होने वाली हैं उनके भी exam जल्द होने वाली हैं उसमें भी यह काफी important रहने वाला हैं तो session को एक बार से ज़रूर करना चली आगे बात करते हैं अपन देखो down syndrome very very important क्योंकि हर सिप्ट में down syndrome से related किशन पूचा जाता हैं हाँ डियर फ्रेंड हर सिप्ट में बोल रहा हूं में one से two questions down syndrome के related exam में देखने को मिलते हैं तो आपका down syndrome कफी important हैं जितना भी हो सके आपको down syndrome के बारे में जानकारी में दे सकता हूं और आप और कुछ गयन करना साथते हो down syndrome के बारे में तू अपनी notebook में अलग-अलग notebook में देखना फ्रेंड्स important है हर बार क्यूशन आता हैं और आपके DSSV में हर स्ट में ये exam आ रहा हैं और में भी important हैं पुछा जा सकता है down syndrome also called trisomy 21 क्या होता है trisomy 21 की होना इसकी अपन symptoms सारे के सारे बात करेंगे देखो a genetic chromosome 21 disorder causing developmental and intellectual disease इसमें क्या हो जाता है developmental and intellectual MR की condition हो सकती है mental retardation की condition हो सकती है सिधा इसका यह है है down syndrome is the genetic disorder down syndrome क्या है एक genetic disorder है code when abnormal cell division इसमें क्या होता है abnormal cell division होता है results in extra genetic material इसमें क्या हो जाता है extra genetic material फ्रॉम क्रोंजूं 21 trisomy 21 की क्या हो जाती है trisomy व्allows 은 जोती है एक्स्टा क्रोम जोब माँच आता है 21 में तो वो डाउनश्यक्यान कोच करेगा पुरा कगशुक्षा देखेंगे इसमें क्या होता है धुरिंध कल फिचर्स कौन से नहीं गता है क्लिनिकल फिचर्स व्यान oder है है फ्लेट फेशिय ल प्रोफाइल इसके डिद्पष्राइड पुचे गए थे अपके इसस्प पांस सेप्टमबर को हर्सुट में इसका डाफ्राइड है और विद्बेश् circular पुचे गए थे फ्लैट फैशिय ल प्रोफाइल और पुचे है ज्टीर एक वीडियो मैं डिशक्स कर लेंगी' cross syndrome के बारे में एजी फ्लैट फेशिल प्रॉफाइल fast考 कि होगा एजय आइज देखू slanted of the eyes और small ears कैसे होंगे ears कैसे होंगे small होंगे और eyes की रहे कैसे रहेगी upward slant eye रहेगी and tongue that tends to stick out trunk trunk क्या हो जाएगी आपकी protrusion हो जाएगी loop muscle tone होगा cold hypotonia यह आ सकता है hypotonia is also common in काई kids बच्चों में देखने को मिलता है with down syndrome में but is but is less obvious as they get older mild to moderate intellectual disability देखने को मिलती है MR देखने को मिलता है friends important है पुचा जा सकता है अब थोड़े देखते हैं क्या इसकी clinical common features है common medical issues for kids with down syndrome that parents should ask doctor about देखो इसमें क्या रहता है cardiological issues रहते हैं heart defects रहता हैं तो first symptom यह होगा tracheusophagial fistula tracheusophagial tracheusophagial fistulas होते हैं वो भी एक heart congenital heart disease को कोज है तो आपकी congenital heart disease CSD इसमें देखने को मिलती है important है पुचा गया था आपके एक सिप में cardiological issues heart defects के बारे में यह पुचा गया था यह किसका symptom है किसमें देखने को मिलता हैं आपके down syndrome में देखने को मिलता है वो मैंने करवा दिया है low muscle tone देखने को मिलती हैं इसमें joint and ligament issues रहते हैं gastrointestinal issues such as GRD और cilic disease देखने को मिलती हैं cilic gluten and terobetis होती है वो देखने को मिलती है vision problems होते हैं में atalanto axial instability जो atalanto joint होते हैं वहाँ पर defect देखने को मिलता है neck and spine injury देखने को मिलती है dental issues रह सकते हैं slow metabolism रहता है इसमें आपका metabolism कैसा रहता है slow रहता है problems feeding as infants properly feed भाते है आइबाए जम इूंबिब्योंड देखने को मिलता है noticed assigned to the room Setting death Lorser komma dizer insulatedá यह Papнуться इन्डोडी पर抜िकने को मिलता है यहकी वारा के शुक्षार रिखंगी और नोज और आपहाइस कैसे रहेगी मलब आपकी जो भीане तंग यह वो प्रोट्रियोजन रहेगी आईज गेसी रहेगी आपकी सलेंटेट रहेगी द्यान रखना इंपोर्टेंट है सारे के सारे सम्टम्स और भी अपन देखते हैं टेस्ट पांस सेप्टमबर को आपकी पर स्युट में टेस्ट के बारे में पुचे गए थे मलब डाइनोस्टिक टेस्ट के बारे में पुचे गए थे अपन सारे के सारे टेस्ट इसमें डील गरेंगे देखू स्क्रेणिंग टेस्ट होती हैं इसमें और एक डियाग्नोस्टिक सकते हो सोड़ा वीक तक आपकी क्या रहती है अल्ट्रसाउंड सोनोग्राफी फेस्ट ट्राइमेस्टर में क्या होता है बायो केमिकल टेस्ट करवाते हैं फेस्ट और सेकंड ट्राइमेस्टर में बायो केमिकल टेस्ट और फिर आपके अल्ट्रसाउंड सेकंड सकते हो और नकल ट्रांसलिसेंट सी करा सकते हो और डाइग्नोस्टी टेस्ट में क्या होता है इंपोटेंट है एमन्योसेंटेसिस और सीवी एस कर वा सकते हो आप कोरियोन टुकष शैंपलिंग आपके उपा फूल पॉंम में कोरियोनिक विलाइज्ट सैंपलिंग इसे संपल ले जाते हैं और यहमुल को एक मुणनिफ फेल्ट करके निकाला जाता है वहां सेट आप सेंपल ले सकते हो फिसमें कैसे रहती हैा आप These से लेंने को मिलती है अब इपने बात कर ली है इंप और ये इस देखने को मिलते हैं और फ्लेट नोजट ब्रीज और घ्म तोड़ा दीख रहा हां नzychय वहाला यह धीमडियाद entre कैसे रहेगी सोट रहेगर इंपट्रेंट हैं ध्यान रखना उफ्सक्राइब नमें क्योंद करते हैं ट्री टेस्ट पर फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉज को饷र करते हैं OR और क्वाट्रिफल में कौन से SCG होगी, AFV हो गया, और STOL हो गया, और इन साथ ही साथ में आपका इन ही भी A, ये इंक्रीज होगा, तो डाउन संड्रों देखने को मिलता है, SCG क्या होता है, डाउन संड्रों में डिक्रीज होता है, एमन्योटी फ्ल्यूड को भी अपन चेक कर है, इनक्रीज होता है, S-T-O, आपके, ये भी इनक्रीज होता है, ये देखने को मिलता है, सारे के सारे, त्यां रखना कौन से हो गे? SCG, AFV, TBL, स्क्रीनिंग में SCG देखने को, SCG देखते हैं, AFV हो गया, और S-Tol हो गया, आपके вещи स्क्रीन में क्या होता है? SCG, AFV, STOL, फ्लॉर साथ में इडिया जाता है वो आपकी कोटरी फल इसक्रेणिंग टेस्ट हो गया चलिए आगे बात करते हैं यह कुशन आया था आपके सेप्टम्ब्र को सीट ती उसमें आया था सड़्ज में तर से क्यूशन आया था जो लेबर की सेप्रेशन फेज होती हैं वहां से आया था प्लाजमा को सेप्रेट कैसे करते हैं सेप्रेट के बारे में आया था कि सेप्टम्ब्र कौन सी सर्पेश से रिलेटेट है तो वहां से यही आपको ट्राइट करना था को सर्ज मेतर क्या होता है कि सबसे पहले प्लाज्म को से अंधा प्लेसेंटर गया दो अधेल सर्पेस एंड गिसपार्ट डिसेंड्स फेच्टन फैड्स यह दिपार देखने को मिलता है विद दा रिमाइंडर फॉलो विंग आटके देखो सल्ज मैथड इंपोटन है तो यह और है इसका मैथड मैथ्यू डंकन मैथड यह भी इंपोटन्ट है मैथ्यू डंकन सेपरेशन मैथड इन्वोल विज डिटेश्मेंट ओव दा लेडिंग ऐड्स ओफ दा प्लेश सेंटा मदलब ऐडस का मयतलब किनारे से सेपरेट किया जाता है आपका प्लेशन गुद जो आपकी सरफेश होगी वह मैटनल सरफेश से यह दिलिवेड किया जाएगा द्ग प्लेश सेंटा और इन्टर ओरेश्मेंट स्लिप्स डाउन एंड अउट और हर आउट और दा य्योटेरस साइड़ वेज और इसमें मैटरनल आपकी साइड रहेगी मैथ्यू डैनकन में एंसे आप रिया दखना मैटरनल सर्पेश है मैटरनल सैड रहेगी इसमें क्या रहेगी एट से प्लेसेंटा को डिलिवर करवाया जाएगा इंपोटेंट है आ सकता है और देखो आपके BMW से मैंने कहा था काफी इंपोटेंट है BMW BMW 1001% की इसन आता है मैंने दो वीडियो में अलग-अलग तरीके से BMW करवाया था तो हर सेट में BMW पूचा जाता है और नौट सेट में भी इंपोटेंट है BMW तो 55 सेटेंबर कीकिश के में लिकृड वेस्ट सुडबी डिसकाड़ेड इन यह फुचा कुछ आए था किसमें डिसकाड़ेड टेंगे रैड और येलो pamię बायू हजारड़ वेस्ट कंटेनर में यह डिसकाड़ के जाएंगे ध्यान रखना रेड़ यहलो बायू हजारड़ वेस्ट कंटेनर अब देखो एक क्यूसन आया था वह भी पांस सेप्टेमबर को फ्लैक साइन किसमें देखने को मिलते हैं फ्लैक साइन इन वीच कंडिशन तो राइट आपका उप्सन था, कॉशसी और कर में Flag Sign देखने को मिलते हैं, क्या होता है Flag Sign, क्वासी और कर क्या होता है, फुरे के आपन डि्सकस करेंगे, क्या इसका Management है, वो भी एपन डिसकस करेंगे क्वासी और कर के बारे में, क्योंकि देखू फ्रेंज और डी एसस पी में कैसे कैशन पूचे जाते हैं पॉइंट दीविशन पूचे जाते हैं वहीं से ही एक कुशन पुटफ कर लिए जाते हैं आपके नोर सर से क्योंकि हर टॉपिक इंपूट रहता है ederim के एक्जाम के point of view से क्वासी औरकर नॉर्सेट में भी अन्ड्रेट टू वन परसेंट इक्विशन आता है उसके बारे में यह तो इसके सायन से सायन से सैन्टम से आएंगे तो अपन डेल करते हैं क्वासी औरकर क्या रहता है यह अपन बात करेंगी क्वासी और बनता है अकर डियूटूटू डियूस एप से और को उरकेस्णंसरे लेखना होता है अक deficiency of protein के deficiency के करान क्वासी और कर होता है protein की deficiency होगी तो itema cause होगा जिसके हैं इसका नाम होगा adamatis malnutrition manly effect 1-4 year of age group यह भी important है यह से 4 year तक बच्चे इसमें manly effect होते हैं manly effect visceral protein compartment यह important है और जो भी visceral protein compartment होते हैं वो अफ्यक्ट होते हैं इसमें क्योंकि वहां से आपकी प्रोटेन की डेफिसेंस सी सुरू हो जाती है अब साइल सिम्टम की बात करते हैं क्वासी और कर्में देखो ग्रोथ रिटार्डेशन देखने को मिलता है due to protein हो रहा है ना जिसके करांद growth retardation होगा कि अभी देखते हैं growth retardation due to decrease protein देखो यह डिमा हो गई आपकी एडिमा क्यूं होगा due to hypo albuminemia क्योंकि protein deficiency हो रहा है तो hypo albuminemia नहीं है मनलब albumin नहीं है जिसके करांद edema होगा यह hypo albuminemia हो रहा है चो कि वहां भी प्रोटेन की डेविंची हो रही है तो जन्रलाइज एडिमा देखने को मिलता है ना सर का का को मिलता है बबॉक्ष पयएंग में देट लें अप्येर अपर एक्ट्रिमची में दैन फैस में और दैन यह अनिस एंट्प बोड़ी मैं आपका एना सर का देखने को मिलता है, जेनरलाइज डीमा देखने को मिलता है, ये अब important sign की बाहत करेंगी, higher changes, इसमें quasi worker में higher कैसे change रहते हैं, important है, आ सकता है, higher changes, ये flag sign तो DSSB में पूच लिया है, not said में under to 1% पूचा जा सकता है, flag sign किसमें देखने को मिलता है, क्या होता है, देखो, flag sign आपकी quasi worker में देखो, मिलता है, इसमें क्या होता है, alternate light and dark zone of higher, इसमें क्या होता है, कि मलब उपर से थोड़ा आपका dark hair होगा, और बीच में से जो digital portion होगा, वो आपका क्या होगा, light रहेगा, मलब अलग-अलग दो colors होंगे, आपके hairs में, वो होता है, flag sign, alternate light and dark zone of hairs में देखने को मिलता है, ये, देखो, ये, आपका skin होगा, मलब, इसकल होगया, इसकल होगया, सबसे पहले आपका दो parts चुनते हैं, ये digital होगया, उपर वाला, ये proximal होगया, ये digital और proximal होगया, डिश्टल में क्या देखने को मिलता है, hyper pigmented मलब dark, जो आपके देखने को मिलता है, hyper pigmented रहता है, dark रहता है, उपर से hairs का तरह कैसा रहता है, dark रहता है और proximal जो, जो कि आपके skull से attached हैं, वो hypo pigmented रहेगा, light रहेगा, देखो color कैसा होता है, अब ये मैं बता दे रहा हूँ, hairs का color, suppose that ये आपका skull होगया, ये skull होगया ये skull होगया आपका, और इसमें आपका hairs कैसा रहेगा, दो colors देखने को मिलेंगे आपके, fast, ये आपका proximal होगया, ये क्यों होगया, आपका hypo pigmented रहेगा, light रहेगा, और उपर वाला क्या रहेगा, आपका distal जो क्या रहेगा, dark रहेगा, hyper pigmented ये है, आपका skin का दो color देखने को मिलेंगे, ये होता है, इसलिए मैं लेकर आया हूँ कि फ्लेक साइन फूच लिया है, तो काफी important है, फुरा का फुरा का फुरा का फुरा कौर कर और मेरा समस important है, दोनों को deal करेंगे, क्योंकि इससे हर बार question आपके north set में भी आते हैं, इस session में combo अपन discuss करेंगे, north set को भी अपन deal करेंगे, panantef, flecky point appearance में देखने को मिलता है, इस monsieur be important flecky point appearance के इस में देखने को मिलता है, ये भी आपके क्वाशिय और्क आफ्रकल में देखने को मिलता है, अल्टर्नयाट लाइट एंड डılarक जोन ओप इस्कीन, ये क्या होता है skin में altern8, light & dark zone of skin, इस देखने को मिलता है और इसका मेनिजमेंट क्या होगा आपन को देखने को अको तु फिडिन करवा नहीं है यह आपका मेनेजमेंट रहेगा फिडिंग मैं क्या होता है माइल्ड से moderate quasi worker है तो उसको provide formula feeding करवानी है फैस्ट ये में क्या करवाना है आपको 150 ml per kg की according 12 feeding करवानी है second day में क्या करवाता है 150 ml per kg half strength milk देना है dividing 8 feeding देनी है आपको और 3rd और 4th day में आपको उसको 100 ml per kg की according उसको full strength milk provide करवाना है 6 feeding देनी है उसको और यह सारी की सारी feeding less than 6 month के बच्चों में दी जाएगी और अबो 6 month के बच्चे हैं महब पे आपको provide करवाना है high protein diet provide करनी है क्योंकि protein की कमी हो रहे हैं तो high protein diet कैसे होगी 4-5 gram per kg per kg के according बोल रहा हूं डियर per day देनी है आपको 6 month से उपर वाले बच्चों को 4-5 gram per kg per day जैसे की एक बच्चे का वेट है 2 kg तो 2 से अपन गुणा करेंगे यह हो गया 8 plus 10 बलब 8 से 10 gram per kg अपन को per day provide करवाना है high protein diet अगर शीवियर स्यवियर क्वासी ओर्कर है तो चाइड अगर refuse कर रहा है feeding तो parental nutrition आपको देना है शीवियर क्वासी ओर कर है तो अगर child feeding नहीं कर था है तो अपन को क्या करवाना है ऊपने बात करएंगे इन्पाइटरल ने उट्रीशन उसको देना है अब आप Row करेंगी क्वासी वर्क और गया तो इसका भाई गी ऑbene gases भी आएगा इमपोटेंट ऩर यह भी तो इसको भी एक्रिडेस औरागर। मेरासमस क्या होता है also known as infantile atrophy important है infantile atrophy बोला जाता है आपके क्वासिव यह मेरासमस को और क्वासिव और को क्या बोला जाता था दोनों को दियान में रखना है infantile atrophy आपका मेरासमस हो गया it occur due to deficiency of energy यही तो क्या से आता है कि इसकी definition से आती है क्या इसकी definition होगी deficiency of energy किसमें देखने को मिलती है मेरासमस में और deficiency of protein किसमें देखने को मिलती है क्वासिव और कर में mostly affect below the one year of age child यह भी question आता है उसमें क्या था one से four year तक के बचों में देखने को मिलता था यहां से क्या हो रहा है less than one year के child में देखने को मिलती है मेरासमस affect somatic protein compartment यह भी question आता है कि जो somatic protein compartment रहता है वहां से affect होता है मदलब skeletal muscles इसमें defect रहती है और उसमें क्या था visceral protein compartment defect था इसके cause कौन से है देखो इन sufficient breast milk chronic diarrhea देखने को मिलती है मदलब celiac disease इसका most common cause है और अपन बात करेंगे sign symptom की important है severe muscle wasting देखने को मिलती है क्यांकि skeletal muscle renewal हो रही है severe muscle wasting देखने को मिल रही है body weight आपका 60% below the expected weight of age की according decrease होगा body weight कैसा रहेगा 60% below the expected weight of age की according आपका 60% weight loss होगा ये गोर important sign है जैसे flex sign था ऐसा का साइस में भी है boogie paint appearance किसमें देखने को मिलता है ये डाइनेट पूचा जाता है dear friends ये नहीं पूचा जाता है कि boogie paint appearance क्या होता है lose and wrinkle skin of buttocks region lose and wrinkle skin of buttocks region buttocks region की जो भी muscles है वो lose wrinkle देखने को मिलेगी वो होता है आपका boogie paint appearance very very important है dear friends dear friends अगर आपको मेरा content अच्छा लगता आपको सरकी मेनत आपको अच्छे लगते हैं तो dear friends please please इसको एक बार say जरूर करना और ये भी important है monkey face किसमें देखने को मिलता है कि मेरा समस्में monkey face क्या होता है दूढ़को लो सर बकल फेड बकल की ओर कम फे क्या हो रही है वहाँ से लोस हो रहे है तो monkey face देखने को मिलता है due to lose आपक हो अपकल फैड ओल्डवेप्रकरण्स देखने को मिलेगा इसमें वो बधे आदमी की तरह old-man की तरह दीके-ग अब ओल्ड मेन अपिरेंस देखने को मिलेगा, ओल्ड मेन अपिरेंस देखने को मिलेगा, सो, हंगर, उसको बोग लगती रहेगी उसको और इरिटाबिलिटी देखने को मिलेगी, यह नॉर्मल से साइन है, बस यह एक इंपोर्टेंट है, ओल्ड मेन साइन, मंकी पेस और प्रोवाइड पेरेंटर नियूट्रिशन उसको प्रोवाइड करवाना है चलिए आगे बात करते हैं क्यूसंस के बारे में अब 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 बात करेंगे कुछ इंपोटेंट क्यूसंस की उसके बाद में अब बात करेंगे important signs and symptoms की सारे के सारे आपके MSN से related हो गई सारे के सारे अपन signs and symptoms लेटेंगे काफी important रहने वाले हैं आपके सारे के सारे signs and symptoms और जो भी आपकी antidotes हैं antidotes जो भी poisons हैं आपके उनके सारे antidotes अपन इस वीडियो में deal करेंगे dear friends share जरूर करना एक बार बात करते हैं which of the following is negative symptom of schizophrenia schizophrenia का कौन सा negative symptom में पुचा गया किसन है important है जो भी DSSP में भी यह important है ध्यान रखना पुचा जा सकता है कि schizophrenia का negative symptom कौन सा है delusion and hedonia hallucination or clung association सारे के सारे आपको यह verb याद रहेगी and hedonia is the negative symptom of schizophrenia त्यान रखना सारे के सारे negative symptoms आपको देख लेने positive symptoms देख लेने schizophrenia के तो सिजोफरेनिया का negative symptom कौन सा होगा and hedonia and hedonia is the negative symptom of schizophrenia delusion perception का disorder यह question आपके ने DSSP में पूच लिया गया है DSSP के अगोडिन नौर सेट में भी काफी बार एक्जम पूचा गया and hedonia को भी बीचा गया hallucination, clone association association को भी पूचा गया है ध्यान रखना आगे बात करते हैं इन्हें लेप्रोस्कोपिक प्रोसीजर gases is used for inflation abdominal wall लेको abdominal wall को inflate करने के लिए लेप्रोस्कोपिक प्रोसीजर में कौन सी गेस को यूज में लिया जाता है CO2 third option is the right answer carbon dioxide को abdominal wall को inflate करने के लिए यूज में ले जाती है कब लेप्रोस्कोपिक प्रोसीजर करते हैं तब अब अपन बात करते हैं थोड़ों की poison से उनकी antidote इसका अल्रड़ी मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है तो आप इसमें भी बंडिल कर लेते हैं poison और antidote यह एक कॉंबो वीडियो है अपना DSSB paper solution with आपके नौर्सएट इंपोटेंट है नौर्सएट 7 के अकोडिंग सारे के सारे questions important है acid aminofan poisoning होगी है और आपके देखो itaminofan acid aminofan की poison होगी है तो उसको antidote कौन सा होगा antidote कौन सा होगा иков a n-acetyl c-16 इस दा एंटी डुर्ड ओपकिसका acetaminofan तो acetaminofan overdose होगी यह poison होगा दे दिया ज्यादह दे दिया तो इसका antidote की होगा n-acetyl c-16 इनका एस्ट до फ्रंट बर्स अध्रान समय स्ठाओक लांक। को पहले होों अंपोन् lifting कंभास्ती माल को खुर्य जिब की सिर्ट तो यहाँ पूलिकिस्जी श्रक्राण। बिटा ब्लोकर्स बेंजू डाइजीपिंस इंपोटेंट है इसका एंटीडोर कौन सा होगा फल्मा जेनिल इस दा एंटीडोर डाइजीपिंस इंपोटेंट है देखो मैं इंपोटेंट बता देता हूं एसे टामीनोफ हैं इंपोटेंट हैं एंटी कोल इनर्जिक इंपोटे केल्सियम चैनल ब्लोकर्स का केल्सियम गलुकागोन और इंसुलीन इस दा एंटिडो टॉप किसका केल्सियम चैनल ब्लोकर्स कार्बन मोनो ओक्साइड पोजनिंग हो गई है कार्बन मोनो ओक्साइड की यह भी अर बार एक्जा में पुछा जाता है कार्बन मोनो ओक्साइड बrenched आ चाना के में बोला जाता है परालाव लेख सीम और एट्रोपीन और और प्रोपीन इंपविजनग्य होगा इह रिम्टेंट संट्रेश लेख में है डूः सीघॉबेदिंग बर्लforward स्ज्टेस ली टिसे डिक और साइन्ड लोग यहां हाइड्रौक्सी कोबला में हैड्रौक्सी कोबला में एमाईल नाइट्रेड और सोडियूम थीख इसलपेट इस अंटीडुट ऑफ साइन्ड सेचा लाइड अवर डिजोक्सिन का मैटल्स आरसेदेट, कॉपर लेड और मरकृी दिमरकृ лишь ईडी और पैमिसि लामीन और सक्सीमरी DMACE हेवी मैटल्स के और हैड़्ोफेलॉरीक असिड Khealूशियों ग्लकोनेट किसके हैं मैइ अगनेशियों शर्पिट एमजी स्बemor और का केलासम गलकोनad है इंसुलीन गलकोज है का बिस में इंसैंल sac ग्लाइकोल का है फ़मेए पीजोल या इतेनल है और मेथे मो गलोबिन मैथे मेथे मेधाइलिन ब्लीव है ब्लीव डेज दे जाती ना मेथाइल include который मैथे मां गलोबिन और दिये जाते हैं यह e इंपने इलोकसन योउओस और सेरोतुनेंड Cup इंहीटर्स के लिए सीप्रो हेपेटीडीन, सीप्रो हेपेटीडीन, देखो, सेरोटोनीन, र्यूप्टेक इन्हीटर, सीप्रो हेपेटीडीन, और सलफोनाइल यूरिया, सलफोनाइल यूरिया के लिए, देखो, गलकूज हो गया, ओक्त्रियो टाइड हो गया, ओक्त्रियो टाइड हो गया आपक ัंटिडिप्रेजेंट है सोडियम वाइ कारभोनेट यह सार के सारे एंटी डोट सोगे सबिए एप बायोकेमिकल मार्कर और प्री एकलनी स्या इंपोटन dwa ऐखार क्वाइब ऑ Corn vents सीड लेवल इप गोशन बाईब केमिकल मार्कर ओ परीदन lion शाया section as प्री हमा इजे नॉर्मल रेस्पारेटरी रेट ओपे न्यूबॉन न्यूबॉन का नॉर्मल रेस्पारेटरी रेट कितना होता है 40 से 60 पर मिनट आपका नॉर्मल रेस्पारेटरी रेट होता है न्यूबॉन का इंपोटेंट है काई बार एक्जाम में पुचा गया है पुचा जा सकता है अगला next question है desk provided with a table top prevent neck problem is an example of which level of prevention ये तो question आता ही है level of prevention से 100-1% ये prevention के level के questions आपकी not set में भी देखने को मिलते हैं 101% ये not set में आते हैं ऐसे questions तो desk provided with a table top prevent neck problems को prevent करने के लिए desk provide कर जाती है यह कौन से लिवल लोड प्रिवेंशन में आएगा तो प्रामरी प्रिवेंशन में यह आएगा अगला है एक इमेज बेस यह क्या सो करें यह फेटल परजेंटेशन यह कौन सा फेटल परजेंटेशन होगा यह देखो कौन सा फेटल परजेंटेशन होगा यह आपका वेल्विस हो गया यह फिटस है आपका पूरा का पूरा यह कौन सा पर्जेंटेशन क्या ब्रो पर्जेंटेशन हो रहा है क्या बिल्कुल हो रहा है वे ब्रो पर्जेंटेशन देखते हैं ओप्सन में है क्या ब्रो पर्जेंटेशन देखने को मिल रहा है ब्रो यह सो कर रहा है, important है, representation, next question है, आपका, next है आपका, common sign and symptoms of some disease, very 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 important, common sign and symptoms of some disease, PTB, pulmonary tuberculosis, PTB, pulmonary tuberculosis का, इसका, science symptoms, क्या है, low grade, afternoon fever, देखने को मिलता है, pulmonary tuberculosis, low grade, afternoon fever, pneumonia का, rusty, sputum, देखने को मिलता है, rusty, sputum, देखने को मिलता है, अस्तमा में, weeding and on expiration, अस्तमा में, weeding on expiration, emphysema में, barrel chest, barrel shape chest, देखने को मिलती है, emphysema, अस्तमा important हो गया, emphysema, barrel shape chest, देखने को मिलती है, kawasaki syndrome में, strawberry tongue, देखने को मिलती है, kawasaki syndrome में, strawberry tongue, देखने को मिलती है, और parnicious, anemia में, red vp tongue, देखने को मिलती है, important है, parnicious, anemia, red vp tongue, important है, red vp tongue, किसमें, देखने को मिलती है, parnicious, anemia, kawasaki, anemia में, strawberry tongue, barrel shape chest, ये भी आवका important है, और, down syndrome में, protruding tongue, देखने को मिलती है, अपने अभी बात की थी, सबसे पहले अपने बात की थी, down syndrome के बरहे में, उनके symptom याद अखना है, protruding tongue, देखने को मिलती है, cholera में, rice water, इस्टूल, important है, rice water, rice water, किसमें, देखने को मिलते हैं, cholera में, malaria में, step lesser, like fever with chills, देखने को मिलते है, malaria में, step lesser like fever with chills, ये malaria में, देखने को मिलते है, typically road sports in abdomen, next है, typhoid, इसमें क्या देखने को मिलता है, स्पोर्ट बदेखने को मिलते हैं और सुड़ु मेंब्रेन कि होता है डिप्थीरिया में सुड़ु मेंब्रेन फौर्मेशन होने लगता है और कोपलिक स्पर्ट किसमेны को मिलते हैं मेडल इंपोराईंड है चापलिक स्पूर्ट पुछाएं जाते हैं एक्जाम में कोप रिक स्पूर्ट मेजल्स में एसलि सीस्टेमिक लिफ sekarang लेज hippo सिरोसिश में और लपरोसिष में क्या हो मिलता हैं तो लिफ और ultr चीप मंक फेजक इसमें बुली मियम है अपैंडिसाइट इसमें रीबाउंड टेंडरनेस देखने को मिलते हैं यह इसमें क्या होता हैं लेग फ्लेक्स देन लेग पैन और एक्स्टेंशन और बूर्जिंस की साइन देखने को मिलते हैं नेग फ्लेक्स होगी लोवर लेग फ्लेक्स होंगे देखू लेग फ्लेक्स देन लेग पैन लेग को फ्लेक्स करेंगे तब लेग पैन होगा और एक्स्टेंशन और एक्स्ट को मिलते हैं और ट्रावजेस साइन या कार्पोपेडल इस्पाजमा और वास्टिक साइन फेसियल इस्पाजमा वास्टिक साइन क्या होता है वास्टिक साइन क्या होता है देखने को मिलता है तो उसी साइड में आपका फेस जो मसल्स होते हैं वो साइड में मुर जाएगी वो जो आपकी fingers होगी उसमें और हीट्न के मिलता है ए एग में हुझब फेड़ियर में साइक्षायं और M. बॉंक बॉंक retained तो इसमें को लंशाय्ई klin side, bleuss discoloration of amblequartis klin side किया होता है? bleuss discoloration of amblequartis ये किसमें देखने को मिलता है? pencretitis में var newborn amblequartis और grete burners sports किसमें देखने को मिलता है? आपके pencretitis में और pyloric stenosis में क्या देखने को मिलता है? kir enjoy wildlife mask देखने को मिलता है? ऑ görün甚 और p-deas Martyrus长 Meं machine like murmur सब्सक्राइबर आकं उप्राइब आप न सब्सक्राइब और 인데 कि इसमें स्वाशे से माऍस डेन्स साइन pueda right lower quadrant में देखने को मिलता और कौल की पेन भी किसमें देखने को मिलता है Interception में कुछन आया हुआ है DSSB में और आपके North Set 6 में ये कुछन आया था और Multiple Sclerosis में Charcot Triad देखने को मिलता है माच्थेनिय अग्रीविश में Descending Muscle Weakness सभी को पता है Descending Muscle Weakness देखने को मिलती है पक्येशना प्हर सब्सक्राइब बारे भी उसेंड़े व्यूज्च में इसमें कैए होता तुम ψ मेरे भीरे वारेश्था में बहाता है मिश्च चैइठेन मैं अ क्या थेकल आ जोर्ग मनसले स्वी वह प्हर İs औरे सिंड्रॉम्순 जेहने लुज्च को Brennan वे crushing stubbing pen relieved by nitro glycerin crushing stubbing pen nitro glycerin देंगे तब वो relief हो जाएगा MI MI में सभी को पता है crushing stubbing pen which radiates to left shoulder में ये radiates हो जाएगा आपका pen chest pen with radiates to left shoulder में neck, arms और unreliived by nitro glycerin और nitro glycerin देंगे तब भी आपका MI relief नहीं होगा बलब pen आपका relief नहीं होगा unreliived by ntg nitro glycerin देंगे तब भी आपका myocardial जो भी infarction है इसमें आपका क्या होगा pen relief नहीं होगा respirator ltbbm देखने में मिलता है tracheusophageal fistula में force is coughing coughing, choking, cynosis continuous drilling देखने में को मिलता है इंपोर्टेंट है tf, tracheusophageal fistula में force is देखने में को मिलता है coughing, choking, cynosis continuous drilling और epiglottitis important है 3ds देखने में को मिलता है drilling, saliva देखने में को मिलता है dysphonia, dysphagia देखने में को मिलता है epiglottis important है epiglottitis और hot skinks hot skinks hot skinks lymphों में देखने को penless, progressive enlargement of spleen and lymph tissues है और red stenberg cells किसमें देखने को मिलता है hot skinks infectious mononucleosis में क्याद होता है hallmark, soul throat, cervical lymph, adenopathy, fever देखने को मिलता है infectious mononucleus में और parkinson's disease में feel rolling tremors देखने को मिलता है शीजर्स देखने को मिलते है और fibrin, hyline में expiratoryunt般 देखने को मिलता है esimerk室 polyphasia को गहां देखने गूलता है दाटिक कि टो acidosis मेंकोg Did the ब्रितिंग डीफ रव्पीड रेश्परेशन देखने को मिलता आ इंप्टेंद है डिप्टिक किटो acidosis हकुष्मॉल व्रितिंग और ब्लेडर क chase नुमा पैनलेस हिमेचूरिया देखने मूलता है या dribbling of urine किस में देखने को मिलता है BPH, benign, prostatic, hypertrophy या hyperplasia और pampigus, vulgures में निकोल्स की sign, important निकोल्स की sign, देखो निकोल्स की sign क्या होता है, separation of epidermis, cold by rubbing of the skin, rub करते हैं, तो separate हो जाती है, आपकी epidermis ही होता है, निकोल्स की sign किस में पampigus, vulgures में देखने को मिलता है, या vulgures में flashes of light और certain vision देखने को मिलता है, retin attachment में, glaucoma important है, painful vision loss होगा, tunnel या gun या barrel या hollow vision, peripheral vision loss होने को देखने को मिलेगा, cataract penless vision loss होगा, opacity of the lens, important है, opacity of the lens, lens के opacity decrease होना, blurring of vision देखने को मिलता है cataract होगा, penless vision loss, opacity of the lens, blurring of vision, cataract होगा, retinoblastoma में, cat's eye reflex देखने को मिलता है, very very important, grace discoloration of pupils, pupils का grace discoloration और cat's eye reflex देखने को मिलता है, किस में, retinoblastoma में, acromegalia में, coarse facial, faces देखने को मिलता है, और duncan's muscular dystrophy, important है, bower sign, dear friends, यह सारे के सारे symptoms, as it is, आपको याद करने पड़ेंगे, यही तो पुझे जाते है, gover sign, use of hands to push one cell from the floor, GRD, gas to isophagial reflex disease, barriads, isophagus किसमें देखने को मिलता है, GARD में, important है, erosin of the lower portion of the isophagus, mucosa, और hepatic encephalopathy में, flapping tremors देखने को मिलता है, important है, hepatic encephalopathy, flapping tremors, और hydrocephalus में, bozing sign देखने को मिलता है, prominent forehead होता है, आपको hydrocephalus में, और increased ICP, intracranial threshold, increase होगा तो hypertension, important है, predipenia, predicaria, cussing triad देखने को मिलता है, किसमें? increase ICP में, shock में, क्या होगा देखने को मिलता है, shock में, hypotension हो गया, tachypemia, tachycardia, shock में, देखने को मिलता है, minus disease में, important है, vertigo, otanitis, देखने को मिलता है, और cystitis में, burning on urination, cystitis में, burning on urination, hypokalcia में, worstic and trogeous sign, देखने को मिलता है, बात कर लिए, अपने अभी, ulcerative colitis में, recurrent bloody diarrhea, important है, recurrent bloody diarrhea, ulcerative colitis में, और limes disease में, देखने को मिलता है, bulls, eye rose, और otoria, sign symptoms of basilar fractures, देखने को मिलता है, यह आपके sign symptoms के, सारी की सारे disease के, अपने sign symptoms पढ़ लिए हैं, dear friends, please please इसको एक वार शेर जरूर करना, thank you to all of you,